कौन कौन जुड़ गए हैं? नैतिक राज जी, अनुषा बाबू, अभिनव जी, आवाज नहीं जा रहा है? अब बोल रही आवाज आ रहा है। अमितेश जी, जितने सज्जन जो भी जुड़े हैं सभी लोग आज सेवन क्लास के मैथमेटिक्स की अहम भूमिका हम लोग निभाएँगे। यहां पर सब लोग अच्छे से समझिए। आज हम सुंदरकांड के बारे में भी बताएंगे मैथमेटिकली। सबसे पहले समझना यह है कि सुंदरकांड है क्या, क्यों उसका नाम पड़ा सुंदरकांड। बेसिकली मैथमेटिक्स में आज हम मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टी समझाने वाले हैं और मैं चैलेंज करता हूं कि तुम्हें दम है तो भूल के दिखाना। तो यहां पर प्लस को दोस्त माना गया है, क्या माना गया है? और माइनस को दुश्मन माना गया है, क्या माना गया है? अब आपको ये मल्टीप्लिकेशन है, यहां पर ये प्लस है, यहां माइनस है, यहां माइनस है, यहां प्लस है, यहां माइनस माइनस है और यहां प्लस प्लस है। इसकी रिजल्ट बताना है। तो यहां सिंपल सोचिए, मल्टीप्लिकेशन को का कहते हैं, मतलब ऑफ, और इसको पढ़िए, दोस्त का दुश्मन, दोस्त का, जैसे हमारा डायरेक्टर जो है दोस्त है, अब उसका बहुत सारे दुश्मन हमारा क्या होगा, दुश्मन होगा। बोलो यस या नो, बोलो बोलो भाई, यानी माइनस होगा। बताओ दुश्मन का जो दोस्त होगा वो क्या होगा, जल्दी बताओ। वो भी दुश्मन होगा। और दुश्मन का दुश्मन क्या होगा?
यहाँ दोस्त का दोस्त क्या होगा? दोस्त। कभी भूलोगे क्या? बोलो। मैं साफ कहता हूं कि हमारा वीडियो देखिए और आप भूल के दिखाइए। क्या दिखाइए? आप भूलेंगे क्या? बोलिए यस या नो। आपको लगता है कि भूलेंगे? बोलिए, कोई विद्यार्थी बोलिए। अनुषा जी भूल जाएंगे? स्पीकर और बढ़ाइए। तो हमें नहीं लगता है कि कोई विद्यार्थी भूलेगा। बोलो, कोई नहीं भूलेगा। अब हम तुमको दूसरा रूल जो पढ़ाने जा रहे हैं कि जो मल्टीप्लिकेशन जो करेंगे, हैं? क्या हुआ? यहां, यहां, दिस, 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 यहां पर हम लोग देखेंगे मल्टीप्लिकेशन का दूसरा रूल देखेंगे कि मल्टीप्लिकेशन का डिस्ट्रीब्यूशन पे क्या है। तो सारे स्टूडेंट बताएं कि किसी ने टेन का टेबल याद कभी किया था कि अपने से याद हो गया था? याद हो गया था। हंड्रेड का कोई टेबल याद करेगा क्या? बोलो। वन का कोई टेबल याद किया है? बोलो। लेकिन अगर नाइन का टेबल नहीं मालूम है तो हम नाइन को लिख सकते हैं टेन माइनस वन। क्या लिख सकते हैं? अगर टेन माइनस वन लिखेंगे और उससे किसी के मल्टीप्लाई करना रहेगा तो हमें आसान हो जाएगा। ठीक है, जैसे आपको सिक्सटीन को इलेवन से मल्टीप्लाई करना है, क्या करना है? तो यहां पर हम सिक्सटीन टेन प्लस वन लिखने में कोई दिक्कत है क्या? यहां पर एक सौ साठ हो गया प्लस सोलह हो गया, बोलो यस या नो। जोड़ेंगे तो वन सेवेंटी सिक्स हो गया कि नहीं हो गया? तो यहां मल्टीप्लीकेशन हुआ, डिस्ट्रीब्यूशन एडिशन के लिए हुआ। किसके लिए हुआ? क्योंकि ए ज्यादा था इसलिए ऐड करना पड़ा। बोलो, अब सोलह गुने नौ करना रहेगा तो क्या करेंगे जल्दी बताओ।
16 10 माइनस वन, यानी इस 160 में से 16 को घटा देंगे। करने आया क्या कि नहीं आया? यानी 144 हुआ। आ रहा सब लोग को आवाज? काहे दिक्कत है? यानी करने आ गया सब लोग को। यानी मल्टीप्लिकेशन जो डिस्ट्रीब्यूशन रूल है वह दो ऑपरेशन काम कर सकता है, <clears throat> अंडर एडिशन बोलो और अंडर सब्ट्रैक्शन, बोलो यस नो। तो हम चाहेंगे कि यह जो मल्टीप्लिकेशन का जो क्रिया है यह कैसे करना है, सब लोग को आ गया क्या? बोलो। तो अब तुम लोग बताओ कि 324 को 101 से मल्टीप्लाई करना है, क्या दिमाग लगाओगे? तो 324 100 प्लस 1, ये 100 से मल्टीप्लाई करना आसान है, तो 324 पर डबल जीरो हो गए और ये 324 फिर से हो जाएंगे, यहां 4 2 7 2 3। करने आया क्या? नहीं आया। यानी आपको हम जो सिखाए थे A cross B difference C, A cross B minus A cross C या A cross B plus C, A cross B और ए क्रॉस सी, यह कब आपको करना है एडिशन और कब करना है सब्ट्रैक्शन। ज्यादा रहेगा तो उसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। बोलो ठीक है। हम्म? अगर कोई बच्चा कहे कि 324 को करो सर, ए को मल्टीप्लाई करना है 324 से या ए बी को करना है, तो ए बी को ए बी रहने दो। ये 324 है, इसका मतलब 324 है, this is the 300 plus 20 plus 4, yes है नो?
करने आया? तो आपको कैसे करना है डिस्ट्रीब्यूट ये जानना जरूरी है। तो कैसे करना है मल्टीप्लिकेशन सब लोग को आ गया? अनुषा जी आवाज आ रही है? कौन है? क्या बोले? आए? तो कैसे करना है ये जानना जरूरी है। मल्टीप्लिकेशन कैसे हो ये सीखना जरूरी है। ये करने आ गया सब लोग को मल्टीप्लिकेशन।
हम्म,
पहले सब लोग चेक कर लीजिए, आवाज सब लोग को जा रहा है?
हाँ, ठीक।
क्या नाम हुआ?
हाँ, दूसरा दूसरा आवाज हाँ।
सभी लोग को आवाज सुनाई दे रहा है?
हाँ।
ठीक है, तो हम लोग अभी सीख रहे थे सेवन क्लास का जो चैप्टर है वह integers है, जिसमें हमने एडिशन के बारे में सीखा, सब्ट्रैक्शन के बारे में सीखा, मल्टीप्लिकेशन के बारे में जो सिखाया गया। एक बार पुनः अनुषा जी, सब लोग को समझ में आ गया है बढ़िया से? क्या बोला? नहीं। चलिए हम लोग फिर से एक बार रिवीजन कर लेते हैं। ध्यान दीजिए, प्लस को दोस्त बोला जाता है, माइनस को दुश्मन, और मल्टीप्लाई का अर्थ ऑफ, इसका मतलब होता है काम।
किलो ल्याएर देखो नि।
ठीक है।
नहीं आ रहा है, दिख रहा है क्या?
बोला तो ठीक है।
आवाज बढ़ा आवाज बढ़ा तब क्या सुनाई पड़ा था?
चलिए चलिए ठीक है। अब वो माइक को बंद कर दें, पहले सीख लें। अब यहाँ पर आपको सीखना क्या है कि plus multiply plus means plus, यानी इसको ऐसे पढ़ेंगे दोस्त का दोस्त तो दोस्त। अगला है minus multiply plus minus, minus multiply plus minus, minus multiply minus plus. इसको जब दिमाग में फिट करो, दोस्त का दोस्त क्या होता है? दोस्त। दुश्मन का दोस्त क्या होता है? दुश्मन। बोलो। और यहाँ दोस्त का दुश्मन क्या होता है? दुश्मन। और दुश्मन का दुश्मन क्या होता है? दोस्त। यह बात सब लोग को समझ में आया कि नहीं आया? बोलिए सब लोग फटाफट फट। अगला तुम्हारे पास जो है कि डिस्ट्रीब्यूशन का जरूरत क्यों पड़ा, तो इससे पहले मल्टीप्लिकेशन का बेसिक मीनिंग सब लोग समझ जाइए। तो बेसिक मीनिंग समझना जरूरी है। वो बेसिक मीनिंग क्या है सब लोग बताओ। यूनिट कैसे आएगा? एक ही कंडीशन में आएगा जब यूनिट को यूनिट से मल्टीप्लाई किया जाएगा। क्या किया जाएगा जल्दी बताओ। यूनिट को यूनिट से मल्टीप्लाई। टेन कैसे आएगा? तो यहाँ पर टेन को यूनिट से और यूनिट को टेन से। बोलो यस या नो। हंड्रेड कैसे आएगा? हंड्रेड को यूनिट से, यूनिट को हंड्रेड से, बोलो, और टेन को टेन से। यहाँ तक सब लोग समझ गया? अनुषा जी आवाज आ रही है? है? अब यहाँ पर हम मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव सिक्स सेवन टू है, तो यहाँ पर यूनिट प्लेस लिखना है, यहाँ टेन लिखना है और यहाँ हंड्रेड लिखना है। बोलो यस या नो। यूनिट को यूनिट से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स टू जा कितना हो जाएगा जल्दी बताओ, ट्वेल्व। तो ट्वेल्व का यूनिट प्लेस क्या हो गया? टू। कैरी कितना हो गया? वन। यहाँ फाइव टू जा टेन और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फोर्टी टू और टेन क्या हो गया? फिफ्टी टू। फिफ्टी टू और वन क्या हो जाएगा जल्दी बताओ, फिफ्टी थ्री। कैरी कितना हुआ जल्दी बताओ, फाइव। सेवन फाइव जा कितना हो गया? थर्टी फाइव। थर्टी फाइव और फाइव कितना हो गया?
हम समझते हैं कि मल्टीप्लिकेशन करने आ गया। इसको चेक कैसे करेंगे? यूनिटरी मेथड से। चेक कैसे करेंगे? फाइव सिक्स जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? इलेवन। इलेवन को जोड़ेंगे, वन वन कितना हो गया? टू। सेवन टू कितना हो गया? नाइन। नाइन टू वन कितना हो गया? एटीन। आठ है कितना हो गया? नौ। यानी ये नौ आना चाहिए। तो four three seven, seven two कितना हो गया? नाइन। यानी सही है। करने आया क्या? जल्दी जल्दी बताइए, सब लोग को आ गया? मल्टीप्लिकेशन का मीनिंग सब लोग समझा? बोलो। एडिशन का मीनिंग सब लोग जानते हो? एडिशन का मतलब होता है लाइक में एडिशन होता है। एडिशन का मतलब लाइक में। यूनिट वाला यूनिट में जुड़ेगा, टेन वाला, हंड्रेड वाला, थाउजेंड वाला। समझ में आया सब लोग को? यूनिट वाला यूनिट में, टेन वाला टेन में, हंड्रेड वाला, थाउजेंड वाला। बोलो। जैसे एक सिंपल सा लॉजिक देखो कि तुम ये एडिशन लिखते हो, कभी सोचा है कि तुम्हारा क्या है? ऐसे लिखा, ये यूनिट प्लेस है, ये टेन प्लेस है, ये हंड्रेड है, ये थाउजेंड है। बोलो है? अब यूनिट प्लेस छह छह जोड़ोगे कितना हो जाएगा? बारह। बारह आठ कितना हो गया? बीस। तो बीस का जीरो हुआ, कैरी यहां पर टू हुआ, क्योंकि बीस ऐसे नहीं लिखा गया, बोलो ना यार। तो ये यूनिट है, ये वाला क्या है? टेन है। तो ये टेन में जाके जुड़ जाएगा। किसमें जाके जुड़ जाएगा? अब समझ में आया क्या? अब यहां पर टू फाइव सेवन हो गया, सेवन सेवन कितना हो गया? फोर्टीन। फोर्टीन सेवन कितना हो गया? ट्वेंटी वन। बोलो यहां पर भी कैरी क्या हो जाएगा? जल्दी बताओ। टू। अब यहां पर टू थ्री कितना हो गया? फाइव। एट क्या हो गया? थर्टीन और सिक्स एटीन। कैरी क्या हो गया? वन। टू वन कितना हो गया? थ्री, थ्री थ्री सिक्स। अब फाइव कितना हो गया? इलेवन। बोलो क्या हो गया? समझ में आया क्या? एडिशन का मतलब सब लोग समझ में आ गया? बोलो। एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन लाइक में होता है। एडिशन और सब्ट्रैक्शन क्या में होता है जल्दी बताओ। एडिशन सब्ट्रैक्शन क्या में हो जाता है? लाइक मतलब यूनिट, यूनिट में, टेन, टेन में, हंड्रेड, मिनट, मिनट में, सेकेंड, सेकेंड में, आवर, आवर, डे, डे में। समझ में सब लोग को आया कि नहीं आया? बोलो। मल्टीप्लीकेशन क्या होता है? यूनिट कैसे लाएंगे क्लियर हो गया? टेन कैसे लाएंगे क्लियर हो गया? थाउजेंड कैसे लाएंगे क्लियर हो गया?
बोलो। तो अगर बेसिक मीनिंग आप समझते जाते हैं तो आपको कभी दिक्कत नहीं होगा। सेंटीमीटर क्या में जुड़ेगा? सेंटीमीटर में। मीटर क्या में जुड़ेगा? किलोमीटर क्या में जुड़ेगा? अब मान लीजिए किलोमीटर फीट है, कैसे जोड़ेंगे? तो या तो किलोमीटर को फीट बना देंगे या फीट को किलोमीटर बना देंगे। जब तक वो नहीं होगा तब तक एडिशन नहीं होगा। बोलो क्लियर है? एडिशन सब्ट्रैक्शन क्या में होता है जल्दी बताओ? लाइक में। एडिशन सब्ट्रैक्शन क्या में होता है? एडिशन सब्ट्रैक्शन क्या में होता है? एडिशन सब्ट्रैक्शन क्या में होता है? लाइक में। कोई दिक्कत? अब तुम लोग को एडिशन सब्ट्रैक्शन सब लोग को समझ में आ गया, मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं ये भी क्लियर हो गया। बोलो। अब बात हम लोग करेंगे डिवीजन का। किसकी बात करेंगे? क्या काम किसको करेंगे? डिवीजन का। डिवीजन किसको किसको आता है जल्दी बताओ। हम्म, अगर देखो फाइव डेज को तीन से डिवाइड करना है, कितने से डिवाइड करना है बताओ कितना आएगा? डिवाइड करना है ना। यहां देखो थ्री है और यहां क्या है? फाइव है। बोलो यस नो। तो इसके क्वोशेंट में पहले यहां डे लिखाएगा, क्या लिखाएगा? कितना बार में लगा? एक बार में। बहुत अच्छा, यहां टू आ गया। बोलो इससे ही छोटा हो गया, इसे पॉइंट लोग बैठाते हैं, नहीं पॉइंट नहीं, इसका मतलब होता है टूटना। क्या होता? डे टूटेगा, डे टूटेगा, डे टूटेगा। क्या में टूटेगा? अरे एक डे में कितना आवर होता है? Twenty four hour. Yes या नो? यानी यहां लिखाएगा आवर, क्या लिखाएगा? और एक डे में ट्वेंटी फोर आवर होता है, इसलिए यहां पर ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई होगा। बोलो अब हो गया फोर्टी एट, क्या हो गया? अब थ्री कितने बार में लगेगा? सिक्सटीन बार में। आंसर क्या हो जाएगा? One day sixteen hour. One day, one day, one day. बोलो यस नो। अगर जो विद्यार्थी चाहता है पॉइंट बैठाना, क्या चाहता है? तो यहां वन, यहां टू आया, बोलो पॉइंट बैठाएगा तो यहां जीरो, बोलो यस या नो। यहां सिक्स, एटीन, फिर सिक्स वन पॉइंट सिक्स सिक्स आ जाएगा तो लिखाएगा वन पॉइंट सिक्स सिक्स डे। क्या लिख बोलेगा?
लेकिन उसको क्लियर कट करके बोलेगा तो क्या बोलेगा? One day and sixteen hour, one day and, समझ में आया सब लोग? क्या डिवीजन आ रहा है? बोलो आ रहा है? यानी यह जो है उसकी प्लेस वैल्यू को दिखाता है कि डे में उसका एक है, आवर में ये है, इससे भी टूटता तो मिनट होता, इससे टूटता तो सेकंड होता, उससे टूटता तो पल्स होता। बोलो यस या नो? करने आ रहा है सब लोग को? बोलो। इसी ढंग से अगर ग्रूस होता, क्या होता? ग्रूस क्या होता? लगता है तुम लोग पहला बार नाम सुना है। अरे एक ग्रूस में बारह दर्जन होता है। कितना दर्जन होता है? आ, एक दर्जन में बारह यूनिट होता है। बोलो अगर कोरी होता क्या होता? अब कोरी भी नहीं समझेगा। सुई लिया है, सुई लिया है, हैं? सुई वाला से पूछोगे कितना रहता है? तो बोलेगा बीस गो। क्या बोलेगा? बोलो ऐसा नो। मतलब अगर डिवाइड देने वाले विद्यार्थियों को पता होना चाहिए कि टूटेगा तो कैसे टूटेगा, टूटेगा था। एक बार एक विद्यार्थी बोला कि सर हम डिवाइड सबका कर देंगे। हमने इसको बोला बोलो एक गाय है और तीन गो भाई है, बट तो बोल रहा है कहा कि सर वन बाई थर्ड गाय। हम लिखे कैसे होगा बताओ, कौन खाना देगा, कौन दूध दुएगा, और कौन गोबर साफ करेगा? बोलो ऐसा नो। लेकिन एक अगर बाबू रसगुल्ला है, क्या है, उसको तीन भाग में तोड़ा जा सकता है कि नहीं? एक टॉफी है, उसको भी तोड़ा जा सकता है कि नहीं? बोलो है। सेब है, उसको भी तीन भाग में बांट सकते हैं बराबर बराबर, लेकिन आम को कोई बांट देगा नहीं बेटा, बीच में गुठली है। बोलो यस है नो। अगर इधर वाला दिया, इधर वाला दिया, तो इधर इधर जो लेगा उसका कम ना हो जाएगा। समझ आ रहा? तो कहने का सेंस ये हुआ कि डिवीजन जानने से पहले वह क्या में टूटेगा यह जानना जरूरी है। तो गुरु सब लोग समझ गए? बोलो यस नो। उसमें टूटा है दर्जन में, दर्जन फिर यूनिट में टूटता है। बोलो यस नो। बोलो प्रसादी में नहीं देखता केला पाटे पाट करके आदमी देता है, एक वो केला देता है, सत्ताईस सौ का तब नहीं देखता, केला छोटा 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 काट के देता है, देता है कि नहीं देता है? तो कहने का सेंस कि डिवीजन का मतलब सब लोग समझा कि नहीं? एक और पॉइंट बैठाएंगे तो यह यहां चूंकि यह टेन से मल्टीप्लाई हो रहा है इसलिए टेन से मल्टीप्लाई हुआ। दूसरा उसका क्या हुआ कि अगर वो डे था, क्या था, तो डे टूटेगा आवर में, आवर टूटेगा मिनट में, मिनट टूटेगा सेकेंड में, ऐसे ढंग से रहता। किलोमीटर क्या रहता, किलोमीटर क्या में टूटता है? मीटर में। क्या में? मीटर भी क्या में टूटता है? सेंटीमीटर में। बोलो यस नो है? बोलो, तब ना होता पाई पाई का हिसाब। आप देखे होंगे, रामायण महाभारत देखे होंगे, तो वहां पर पाई पाई का है। कृष्ण भगवान जो बोले कि ऐसा कि जो साल भर के अनाजे दे दो दुर्योधन से, तो बोला कि क्या बात करते हैं सर, एक छटाक अनाज नहीं देंगे। अब वहां तो छटाक बोल दिया, अब बच्चा को समझ में नहीं आ रहा है कि छटाक होता क्या है। अब महाभारत आंख भर के देख रहा है, तो पूछना चाहिए ना अपने मम्मी पापा से कि बताइए मम्मी जी छटाक क्या होता है। छटाक बोलो तो पूछो, लगाओ पर अपने मम्मी को फोन। हम्म, क्या होता है जल्दी बताओ। देखो होटल वगैरह में जाता है तो नहीं बोलता है हाफ हाफ प्लेट है, अब सब टेस्ट टेस्ट करता है तो बोलता है क्वार्टर प्लेट। बोलो ऐसा नो, यानी एक प्लेट के आधा कर दिए तो उसको हाफ बोलते हैं, हाफ को फिर आधा कर दिए तो क्वार्टर बोलते हैं। बोलो ना, आ क्वार्टर को आधा कर दिए तो ऑक्टेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अब उस आठ एक बटे आठ को फिर आधा कर देंगे, इसी को छटाक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? समझ में आया? माने पौआ के आधा। समझ में आया? साढ़े बासठ ग्राम को कितना को जल्दी बताओ, साढ़े बासठ ग्राम बराबर एक छटाक। और पहले जो शेर होता था उसमें छप्पन ग्राम बराबर एक छटाक। समझ में आया? तो आदमी कभी कभी देखता है उसकी बात इसलिए नहीं समझ पाता है कि नाम में पहला बार सुना है, नाम है। अब समझ में आया छटाक क्या होता है? हैं? छटाक क्या होता है समझ में आया? एक बटे सोलहवा हिस्सा, एक बटे पहले ना होता था आना, क्या होता था आना, मतलब कोई ऐसा नहीं जिसका इंतजार करा हुआ है। चरनी अठानी नाम नहीं सुना है? एक रुपया को जब सोलह भाग में बांटेंगे तो उसी को आना कहते हैं। क्या कहते हैं? आना मत, अठन्नी मतलब हुआ आठ आना, माने आधा, पचास पैसा को कहा जाता है। समझ गया? तो पहले सवा छह पैसा का होता था, और उससे भी पहले होता था चार पैसा का। पहले एक रुपया में चौसठ पैसा होता था, अब एक रुपया में सौ पैसा होता है। जब चौसठ को सोलह से हम भाग देंगे तो चार पैसा का होगा। कितना पैसा का होगा? कितना पैसा का होगा?
अब समझ में आया कि नहीं आया? तो ये सब डिवीजन करने से पहले आदमी को आना चाहिए कि वह टूटना क्या में चाहता है। टूटना क्या में? तो डे क्या में टूटेगा समझ में आया कि नहीं आया? बोलो। आवर क्या में टूटेगा? अब ऐसी ढंग से सोचो कि सबसे पहले ईयर आया, ईयर क्या में टूटेगा? बोलो मंथ में। क्या में टूटेगा? मंथ क्या में टूटेगा? वीक में। वीक क्या में टूटेगा? डे क्या में टूटेगा? आवर क्या में टूटेगा? मिनट क्या में टूटेगा? सेकंड क्या में टूटेगा? मिनी सेकंड है तो पल्स होता है। क्या होता है? पल्स। पहले जो ठीक है, लगाओ एट क्लास का है? तो ठीक है, अब हम लोग अगले दिन होगा।